चलिए तो आज कुछ ऐसा बनाते हैं जिसे हम ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर तीनों टाइम खा सकें। तो आज हम बनाने वाले हैं gujarati recipe muthia dhokla। इसे बनाना बहुत ही आसान है, ये फटाफट से बन जाते हैं, टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं और हेल्दी भी होते हैं। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो muthiya dhokla बनाने के लिए हमें चाहिए मेथी की भाजी। अगर आपके पास मेथी की भाजी नहीं है तो आप धनिया पत्ती भी ले सकते हो। मेथी की भाजी से इसमें टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, तो अगर आपके पास है तो वही ले। तो चलिए अब मेथी की भाजी को अच्छे से धो लेते हैं। तो मेथी की भाजी को मैंने दो से तीन बार धो लिया है और अब उसे सूखने के लिए रख देते हैं। मैंने इसे एक किचन टाल पे निकाल लिया है, तो ये इसके ऊपर अच्छे से सूख जाएगी। चलिए तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है चॉपिंग बोर्ड और अब हम थोड़ी सी सब्जियाँ कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें चाहिए लौकी। लौकी में बहुत सारा पानी होता है, तो हम थोड़ी सी लौकी का यहाँ पे यूज़ करेंगे। अगर ज़्यादा यूज़ करेंगे तो हमारी रेसिपी परफेक्ट नहीं बनेगी। तो यहाँ पे मैंने लौकी का एक छोटा सा टुकड़ा ले लिया है और उसे छील लिया है। और अब ले लेंगे एक बीटरूट और उसे भी अच्छे से छील लेंगे। बीटरूट के हम छोटे छोटे पीसेस कट करेंगे, उसे हमें कद्दूकस नहीं करना है। अगर कद्दूकस करेंगे तो हमारी जो रेसिपी है उसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो ये देखिए, इस तरह से उसे एकदम छोटे छोटे पीसेस में हमें कट कर लेना है। इस रेसिपी में हम बीटरूट यूज़ कर रहे हैं तो रेसिपी देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगी क्योंकि उसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो चलिए बीटरूट को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और अब लौकी को कद्दूकस कर लेंगे। लौकी भी सेहत के लिए बहुत ही हेल्दी मानी जाती है, तो यहाँ पे हम जो रेसिपी बनाने वाले हैं वो बहुत ही हेल्दी बनने वाली है। तो चलिए लौकी को भी मैंने कद्दूकस कर लिया है और अब आती है मेथी की बारी। तो मेथी को मैं इस तरह अच्छे से सुखा लूंगी। थोड़ी बहुत सूख गई है लेकिन कपड़े से अच्छे से उसे सुखा लेना है और अब उसे भी बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। तो चलिए सारा हमारा चॉपिंग का काम खत्म हो चुका है और अब ले लेते हैं एक बड़ी सी परात। परात में हम डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। यहाँ पे आप कोई भी कटोरी मेजर करके ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के गेहूं का दरदरा आटा लिया है, एक कटोरी भर के लिया है बाजरे का आटा, एक कटोरी भर के लिया है कॉर्नफ्लोर यानी जो पीली वाली मकाई आती है उसका आटा, और एक कप मैंने लिया है ज्वार का आटा। यहाँ पे मैंने चावल लिए हैं, जो पके हुए चावल आते हैं वो लेने हैं। तो दोपहर के बच गए थे तो मैंने एक कटोरी भर के चावल लिए हैं, अगर नहीं है तो आप फ्रेश बना के भी यूज़ कर सकते हो। अब उसके अंदर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच भर के हल्दी, दो चम्मच भर के धनिया जीरा पाउडर, एक चम्मच मैंने डाली है अजवाइन, तीन चम्मच डाले हैं तिल और डालेंगे दो से तीन चम्मच भर के तेल। इस रेसिपी में तेल बहुत ही कम यूज़ होगा तो ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी बनेगी। चलिए अब दो चम्मच भर के मैंने डाल दिया है अदरक, मिर्च और लहसुन का पेस्ट और अब सारे वेजिटेबल्स डाल देंगे जो हमने कट किए हैं। दो चम्मच भर के इसके अंदर मैंने डाला है दही और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इसके अंदर हमने लौकी और मेथी डाली है, जिसके अंदर बहुत सारा पानी होता है। तो ये आटा गूंथने में हमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर पड़ेगी तो दो से तीन चम्मच हम पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो ये देखिए, इस तरह मसलते हुए हमें आटा तैयार कर लेना है। इसे बहुत मसलेंगे तो लौकी के अंदर जो पानी है वो छूटेगा और उससे ही हमारा आटा गूंथ जाएगा। अगर आपको लगे कि आटा ड्राई है तो उसके अंदर आप थोड़ा सा दही और डाल सकते हो। तो ये देखिए, मैंने दो चम्मच भर के और दही इसके अंदर ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब मैं डालूँगी दो से तीन चम्मच जितना पानी, क्योंकि मुझे थोड़ा सा और कम लग रहा था। आप इसके अंदर और थोड़ी सी लौकी भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी का यूज़ कर रही हूँ। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे और इस तरह मसलते हुए आटे को हम तैयार कर लेंगे। आप जितना मसलोगे उतना आटा आपका परफेक्ट बनेगा। चलिए, आटे को मैंने तैयार कर लिया है। बहुत हार्ड नहीं और बहुत ही लूज़ नहीं, इस तरह का हम आटा गूंथ लेंगे। और अब मैंने ले लिया एक स्टीमर और उसके अंदर डाल दिया है थोड़ा सा पानी और उसे गर्म करने के लिए रख देंगे। और अब ले लेंगे इस तरह की एक छलनी और उसे तेल से ग्रीस कर लेना है। इसे हम तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि जो हम muthiya बनाने वाले हैं वो नीचे से चिपके नहीं। तो चलिए हमारी जो छलनी है वो भी रेडी है। और अब आटे में से बना लेते हैं muthiya. तो muthiya बनाने के लिए यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की लोई निकाल ली है और अब इसे हमें रोल करना है। तो ये देखिए इस तरह परात में ही मैं इसे रोल कर रही हूँ। ये बहुत ही इजीली रोल हो जाता है। तो ये देखिए इस तरह छोटे छोटे रोल हम बना लेंगे। तो ये देखिए एक रोल रेडी है और अब इसे रख दिया है मैंने छलनी में। तो इस तरह सारे रोल हम रेडी कर लेंगे। ये फटाफट से बन जाते हैं और बहुत ही इजीली बन जाते हैं। हमें एक एक रोल बनाते जाना है और छलनी में रखते जाना है। तो छलनी में जितने आए उतने रोल बनाएँगे, बाकी हम नेक्स्ट बैच में बनाएँगे। ये देखिए सारे रोल रेडी है, मैंने रख दिए हैं छलनी में और यहाँ पे पानी भी अच्छे से उबल गया है। तो मैंने छलनी को रख दिया है स्टीमर के ऊपर और अब इसे 20 से 25 मिनट हम मीडियम फ्लेम पे बॉईल कर लेंगे, मतलब कि उसे स्टीम कर लेंगे। 20 से 25 मिनट हो गए हैं और अब इसे चेक कर लेते हैं। तो इस तरह चाकू डाल के हम देख लेंगे, जो चाकू एकदम क्लीन निकले तो समझ लेना है कि हमारे muthiya एकदम रेडी हैं। तो ये देखिए चाकू एकदम क्लीन निकल रहा है। तो अब muthiya को मैंने निकाल लिया है बाहर और अब उसे थोड़ा ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद उसे हम निकाल लेंगे परात में। muthiya अच्छे से ठंडे हो जाएँगे तो इजीली छलनी में से भी निकल जाएँगे। तो ये देखिए सारे muthiya को मैंने निकाल लिया है और अब उसे हमें कट कर लेना है। तो ये देखिए मैं कट कर रही हूँ, उसी तरह उसे कट कर लेना है। इसे हम बहुत मोटा भी नहीं काटेंगे और बहुत पतला भी नहीं, इसे हमें मीडियम साइज़ का कट कर लेना है। तो ये देखिए कितने सॉफ्ट muthiya हमारे बनके रेडी हुए हैं। इसके अंदर हमने बीट डाला है तो देखने में भी बहुत बढ़िया लग रहे हैं।
बीटरूट डालने से देखने में तो बढ़िया लगते ही हैं, लेकिन जो बीटरूट की मिठास है वो भी इसके अंदर बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए अब इस तरह सारे muthiya को मैं कट कर लूँगी। muthiya dhokla में हमने बहुत सारे आटे का यूज़ किया है, जैसे बाजरे, मकाई और ज्वार, और ये तीनों आटे सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो ये वाली रेसिपी तो मेरे घर में बार बार बनती है और अगर मुझे कहीं बाहर जाना है तो मैं इस तरह इसे पहले से ही बना के रख देती हूँ और जब भी खाना है तो इसे छोंक लगा देती हूँ। तो चलिए अब muthiya मैंने कट कर लिया है तो अब इसमें छोंक लगा देते हैं, मतलब कि उसे वघार लेते हैं। तो एक पैन में मैंने ले लिया है दो चम्मच भर के तेल। तेल गरम हो जाए फिर इसके अंदर डाल देंगे एक चम्मच भर के राई, एक चम्मच जीरा और दो चम्मच डाल देंगे तेल। तेल फूट जाए फिर इसके अंदर डाल देंगे करी पत्ते, छः से सात करी पत्ते मैंने इसके अंदर डाले हैं। दो से तीन मैंने मिर्च डाल दी है कट करके और थोड़ी सी हींग। हींग मैंने यहाँ पे आधा चम्मच ली है और अब सबको मिक्स कर लेना है और अब इसके अंदर डाल देंगे muthiya और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब एकदम हल्के हाथों से सब कुछ मिक्स कर लेंगे, क्योंकि muthiya हमारे एकदम सॉफ्ट बने हैं तो अगर थोड़ा सा ज़्यादा मिक्स करेंगे तो muthiya टूट भी सकते हैं। चलिए अब लास्ट में मैंने इसके ऊपर डाल दी है एक चम्मच भर के पिसी हुई चीनी और एक चम्मच भर के नींबू का रस, थोड़ी सी धनिया पत्ती और अब इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे हमें इसे एकदम लो फ्लेम पे एक से दो मिनट इस तरह मिक्स कर लेना है एकदम हल्के हाथों से, क्योंकि चीनी हमने लास्ट में डाली है तो सारे muthiya के ऊपर ये अच्छे से कोट हो जानी चाहिए। तो ये देखिए muthiya बनके हमारे एकदम रेडी है। खट्टे मीठे चटपटे muthiya आप कभी भी एंजॉय कर सकते हो, breakfast, lunch, dinner, any time. तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।